ग्वालियर से हैं मनोरमा जी, स्वागत है आपका।
हाँ ये पूछ रहे थे जैसे कोई बच्चे पीने लगे तो उसकी कैसे छूटेगी?
हाँ
शराब पीते बच्चे,
जी,
बच्चे कितने बड़े हैं?
बच्चा है चौबीस साल का।
अच्छा देखिए, एक तरकीब तो है, उनके ना बोतल वोतल होती होगी कुछ, हमें तो पता नहीं, हमने तो कभी शराब नहीं पी। तो उस बोतल में एक एक चावल के बराबर फिटकरी मिला के मिला दें खामोशी से, तो वो पिएंगे तो सही, लेकिन वो पिएंगे तो उनको उससे नफरत सी होने लगती है और कभी उल्टी भी हो जाती है पीने से। लेकिन उसमें मिक्स कर दें एक चावल के बराबर फिटकरी, तो भगवान चाहेगा तो उनकी ये परेशानी जा सकती है।
तो बिल्कुल मनोरमा जी, आप कोशिश करके देखिए, क्योंकि ये तो एक ऐसा रोग है जब तक इंसान खुद हिम्मत नहीं करता है तो वो ये चीज़ छोड़ ही नहीं सकता। लेकिन उसके बावजूद आपको एक नुस्खा यहाँ पे हकीम साहब ने बता दिया है, प्रयास कीजिएगा, शायद आपको सफलता मिल जाए। इसी के साथ अगले कॉलर हैं, बात कर लेते हैं। स्वागत है आपका। हेलो,
हेलो।
क्या नाम है, कहाँ से बात कर रही हैं?
जी हम तो हिसार से बोल रहे हैं।
जी सवाल कर लीजिए।
मैं पैरा की दवाई मंगाऊं तो जी।
जी
पैरा की।
मैम, आपका सवाल क्या है?
हेलो। मेरा सवाल ये है कि मेरे पैरा में दर्द है भाई।
कितने सालों से?
मेरा तो इब्बे हो था दो चार, मैं तो अस्सी साल की हूँ, मैं तो इब्बे होया है कोई महीने बीस दिन तो मेरा तो अच्छी चल जा करती मैं तो।
अच्छा, आपकी उम्र क्या है?
मेरी अच्छी।
ठीक है, हमें आपकी उम्र समझ में वैसे आ रही है आपकी आवाज़ से और आपके अंदाज़ से।
जी।
देखिए, ये दर्द सबको होता है तकरीबन, किसी को जल्दी किसी को ज़्यादा उम्र में, और आपकी उम्र तो थोड़ी ज़्यादा है। तो देखिए, एक मैं बार बार बताता हूँ, हर प्रोग्राम में बताता हूँ कि एक दवा है जो पंद्रह सोलह रुपये रोज़ की पड़ती है, इसे काला गोंद कहते हैं, इसे गोंद स्याह हम लोग कहते हैं, या काला गोंद कह लो या गोंद स्याह, लेकिन मिलना चाहिए असली। आजकल नकली बहुत मिलने लगा। जब मैंने ये बताना शुरू किया था तो असली मिलता था सब जगह, अब लोग लालच में आ गए और नकली बेचने लगे। कोई एलवा बेच देता है इसकी जगह, एलवा नहीं है ये, कोई इसकी जगह ढाक का गोंद, वो भी काला काला होता है, वो बेच देता है और पैसे कमा लेता है, लेकिन ये गलत है।
गोंद सियाह अलग चीज़ है, अगर मिल गया आपको असली तो आधा ग्राम सुबह खाएं, आधा ग्राम शाम, नाश्ते और खाने के बाद पानी से या बग़ैर चर्बी के दूध से। देखिए एक दिन में पंद्रह सोलह रुपये खर्च होते हैं, एक ग्राम पंद्रह सोलह रुपये का आता है और आधा आधा ग्राम खाना है बस, और फ़ायदा तो पाँच सात दिन बाद शुरू करता है। लेकिन सौ ग्राम भी किसी को असली मिल गया तो फ़ायदा होना मुमकिन है।
जी। हरियाणा से हैं सत्यवीर जी, स्वागत है आपका। हेलो।
हेलो।
हाँ जी बोलिए।
मेरे चेहरे में झाई है, क्या करना चाहिए उसके लिए?
आपकी उम्र क्या है?
तीस साल।
ठीक है जी।
देखिए झाइयों के लिए एक बड़ा अच्छा नुस्खा है, अगर आपको मिल जाए असली सफ़ेद गोंद मोरिंगा, ये बहुत अच्छा काम करता है। ये रॉ मटेरियल है, गोंद है एक पेड़ का, लेकिन लोग लाल वाला या पीला वाला दे देते हैं उसकी जगह, या कुछ और दे देते हैं। सफ़ेद गोंद मोरिंगा अलग ही चीज़ है। ये आप सौ ग्राम दो सौ ग्राम ख़रीद लें और वो दस पंद्रह रुपये रोज़ का इलाज है। एक ग्राम पानी में मिला के या दूध में मिला के या नारियल पानी में मिला के, जैसे भी आपके हालात हैं, सबसे काम करता है और रोज़ाना एक बार पी लिया करें, आपको फ़ायदा होना मुमकिन है।
जी। रायपुर से हैं सुल्ताना, स्वागत है आपका।
ये कह रहे
हाँ,
कि मुझे एक परेशानी है दीदी, दाद भई है।
क्या परेशानी है?
दाद भई है, दाद।
दाद?
हाँ।
जी।
दाद हो गया।
हम्म, दाद की परेशानी।
तो देखिए अलसी लीजिए और उसको भून कर पाउडर बना लें, हल्का सा भून कर अलसी का पाउडर बना लें और दो तीन सौ ग्राम जितनी भी आप चाहें, और इसको खाएं आप एक चम्मच रोज़ाना, और इसमें एक चुटकी खाने का सोडा मिला दें। एक चुटकी ये है, इसे चुटकी कहता हूँ मैं, इसमें मिला के रोज़ाना एक बार खा लिया करें। पानी पिए पाँच बार गर्म, तो आपका ये फ़ायदा होना मुमकिन है।
जी। प्रेम देवी जी हैं दिल्ली से, स्वागत है आपका।
हाँ जी नमस्ते जी।
नमस्कार, प्रश्न कर लीजिए।
जी मेरा बेटा है सोलह साल का, वो ना रोज डेली ना पेशाब कर देता है, बिस्तर गीला कर देता है।
हाँ
ठीक,
ठीक है।
आजकल तो देखिए गजक, रेवड़ी ये बहुत मिलते हैं, गजक खूब खिलाया करें, रेवड़ी खिलाया करें। और रात को सोते समय दो दो अखरोट तोड़ें अपने हाथ से ताज़ा ताज़ा, और उनकी गिरी निकालें, मींग निकालें, दो अखरोट और दस किशमिश, उसको रात को सोते समय खिला दिया करें। थोड़ा इलाज लंबा चलेगा लेकिन बच्चे को फ़ायदा होना मुमकिन है।
जी, महाराष्ट्र से हैं गुलाब सावंत जी, स्वागत है आपका।
जी हाँ।
बोलिए सर, आपका सवाल क्या है?
मैं वो आपका एक नुस्खा मंगाया था बोला था हकीम जी ने तो वो चालू किया है।
हम्म।
जो उसमें धनिया सौंफ और, और मेथी ये चार आइटम और जैतून का नमक
हम्म।
हम्म
तो ये ले रहा हूँ मैं।
हम्म जी जी।
तो मैं ये भी मंगाया तुम्हारा जैतून का छिलका तो वो ले सकता है क्या? मेरे को कुछ प्रॉब्लम नहीं ऐसा कि डायबिटीज़ भी नहीं कि बीपी वीपी कुछ नहीं।
हम्म।
तो ले सकता हूँ क्या सुबह शाम? और दूसरा एक सवाल है मेरी औरत तो तुम्हारा ये ले, ले रही है तुम्हारा गोंदसिया सुबह शाम।
जी। हम्म। हम्म।
हम्म
तो उसको ये मैं जो नुस्खा इस्तेमाल कर रहा हूँ पेट साफ़ के लिए धनिया सौंफ बड़ी सौंफ वो
हम्म।
हम्म।
तो वो ले सकती है क्या?
ठीक है।
अच्छा, आपकी पत्नी को फ़ायदा हो गया शुरू?
हाँ हो गया।
हाँ, वो भी ले सकती हैं, उन्हें प्रॉब्लम कम हो तो कम लें, ज़्यादा हो तो आपकी बराबर लें। और आप भी, आपको डायबिटीज़ ना सही, लेकिन आप एक बार जैतून का सिरका ले सकते हैं और आपको फ़ायदा शुरू हो गया तो मेरे लिए बहुत खुशी की बात है। आप मुकम्मल करके इसे छोड़ भी सकते हैं, जब आपकी तबीयतें ठीक हो जाए तो फिर छोड़ भी सकते हैं, आपको फ़ायदा होना मुमकिन है।
जी, बिहार से हैं अस्मा, स्वागत है आपका।
अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम।
वालेकुम सलाम।
मुझे इसमें हार्ट में बहुत धड़कन है, परेशानी बहुत ज़्यादा है, उसमें दर्द भी रहता है मेरे, और बहुत ज़्यादा परेशानी है। बदन में जो प्लेटलेट्स होता है वो हमारा बहुत कम हो गया है। तो लेकर के हम बहुत ज़्यादा बोले हाँ।
आपको हार्ट में प्रॉब्लम रहती है और प्लेटलेट्स कम बताई हैं आपने?
हाँ। जी जी कम हो गई है। वो पैंतीस हज़ार कम है मेरे बदन में प्लेटलेट्स।
जी।
ठीक है, ठीक है,
और धड़कन हर घड़ी तबीयत एकदम घबराता रहता है और उसमें हल्का हल्का दर्द भी रहता है।
ठीक है, ठीक है। अच्छा देखिए, एक तो अगर वाकई प्लेटलेट्स कम हैं तो बहुत आसान इलाज है। आप जाइए और आप बिहार से बात कर रहे हैं तो घर घर में, गाँवों में तो पपीते का पेड़ होता है। पपीते का पत्ता तोड़िए चार इंच का और रोज़ाना एक बार खा लें। बहुत ज़्यादा परेशानी है तो दो बार खाएं, चार इंच का। चार इंच देखिए इतना बड़ा होता है, इतना बड़ा पत्ता खा लिया करें दिन में एक बार या दो बार, तो प्लेटलेट्स को फ़ौरन अप कर देता है अगर इसकी आपको प्रॉब्लम है तो। अगर खून कम है, दिल कमज़ोर है, <clears throat> धड़कन बढ़ती है, तो उसके लिए जैतून का सिरका, जैतून का सिरका तीन तीन चम्मच दो बार पिएं दिन में। खाने के बाद छोटे चाय के चम्मच, जिसे टीस्पून कहते हैं, पानी में मिला कर पी लिया करें। इससे भी आपको फ़ायदा होना मुमकिन है।
जी, जम्मू से है रिया, स्वागत है आपका। रिया, आपको मेरी आवाज़ मिल पा रही है?
हाँ जी।
बोलिए,
मेरे ना ये लेफ्ट टांग पूरी ये दर्द होती है और साथ में चल भी नहीं सकती हूँ मैं इतना।
आपकी उम्र क्या है?
नहीं फोर्टी वन।
हाँ देखिए, ये दर्द मैं कहता हूँ चालीस साल के बाद किसी को भी आ जाते हैं, तरह तरह की बीमारियाँ। इससे पहले ही हमें होशियार हो जाना चाहिए। एक तो रिया, आपको घर में ये वेस्टर्न टॉयलेट कुर्सी वाला शौचालय होना ज़रूरी है अगर आप चाहते हैं कि हमेशा सेहतमंद ज़िंदगी गुजार सकें, बहुत ज़रूरी है, दवा से भी ज़्यादा ज़रूरी है। दूसरा, ये एक मैं बार बार एक चीज़ को तारुफ कराता हूँ, परिचित कराता हूँ, घर घर तक की बात पहुँच चुकी है कि एक गोंद आता है, गोंद सियाह, इसे काला गोंद भी कहते हैं। ये असली मिलना बड़ा दुश्वार हो गया अभी तो, पहले तो सब जगह असली मिलता था, अब सब जगह ही नकली मिलने लगा। ये अलग टाइप का गोंद है, इसकी जगह लोग एलवा दे देते हैं या कोई और गोंद दे देते हैं या ढाक का गोंद दे देते हैं। ये काला गोंद अलग टाइप का है जिसे हम गोंद स्याह कहते हैं। सौ ग्राम ख़रीद लें बस, असली अगर मिल जाए तो असली की ज़िम्मेदारी आपकी है। ये बहुत सस्ता इलाज भी, पंद्रह सोलह रुपये रोज़ आपके खर्च होंगे, एक ग्राम इतना का ही आता है। तो आधा ग्राम सुबह खाएं, आधा ग्राम शाम, नाश्ते और खाने के बाद। फ़ायदा ये पाँच सात दिन के बाद करता है, लेकिन आपकी रोग की जड़ पर काम करता है। सौ ग्राम भी किसी को अगर असली मिल गया तो उसको फ़ायदा होना मुमकिन है।
जी, राजस्थान से है मोनिका, स्वागत है आपका।
हाँ जी मैम नमस्ते।
नमस्कार, आपकी उम्र क्या है?
मेरी उम्र पच्चीस साल है।
आपका सवाल?
मेरा दो सवाल है एक तो मेरे बाल बहुत झड़ते हैं।
ठीक है। दूसरा?
दूसरी मेरी हाइट कम है पच्चीस साल में और थोड़ी हाइट बढ़ाना चाहती हूँ।
ठीक है। जी।
चार पाँच सालों से बहुत बाल झड़ते हैं।
हम्म।
हम्म। अच्छा देखिए 25 साल के बाद महिलाओं की, बच्चियों की हाइट नहीं बढ़ पाती। हालाँकि लोग दावे बहुत करते हैं कि हर उम्र में बढ़ जाती है, लेकिन मेरा अनुभव यह है नहीं बढ़ती। लेकिन मैं एक ऐसी दवा ज़रूर बता दूँगा कि जिससे आपके बाल रुक जाने चाहिए। और अगर आप अंडर एज होते, यानी ग्रोथ की उम्र में होते तो आपकी हाइट भी बढ़ सकती थी, लेकिन आपके बाल रुक सकते हैं, आपका शबाब ऐसा हो सकता है जैसे आप चाहें, आपके चेहरे की रौनक ऐसी हो सकती है। बालों की समस्या या मुहासों की समस्या किसी को हो तो वो आता है सफ़ेद गोंद मोरिंगा। असली लेने की ज़िम्मेदारी आपकी है। आधा ग्राम या एक ग्राम रोज़ाना पानी में मिला के, दूध में मिलाकर या नारियल पानी में मिला के, तीनों से फ़ायदा देता है। लगातार खाइए, एक ग्राम रोज़ाना खाना है बस, आपको फ़ायदा मुमकिन है।
जी।